तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग असा करते हैं आप ठीक होंगे तो दोस्तों आज वह बना रहे हैं परकर तो देखिए हम कैसे बना रहा हैं परकर आज सिसके चिखन बरकर तो में दोस्तों तो क्याने हम की पूक्प सबसे बढिए औ ख्राइ करें तो क्यूंब ये ये सोब दकेट करने के ये प्राइक चीभाओ घ्सक akl हिए तदियां तदिया हुंतिक circular फ्रीडियन दिउऑ ने श्खुर प्राइब बड़ें इसे कानी है और हुटें पाला हुटें या पाला हुटें याला हुटेंगा गारा कर दो सकते हुए जार, बbor तो देखे भाई आप ये ब्रेट जो है रोष्ट के जा रहा है इसके बाद से इसमें लगाए जाएगा मियोनीज और ये खीरा टमाठर प्यास और पात को भी ये लगा रहा है ये क्या लगा रहा है ये है मियोनीज और ये लेकिए इसको इसको आप डिलते हैं इसको अच्छे देखाए गाएगा जाएगा अच्छा जिद्धी क्वांडिटिंग चीज पर निकाल देंगें तसलिक चार से अनाम से इसे मेंडीन को खलाया देंगें अदेजिया भईया लगा रहा है थोड़ा इस पर डाल देंगें और इसको चमच का ना सहाय्ता लेते हुए वे अच्छार इसको प्यार से इसे स्ञार害 कि इस चारत प्राइव एक यह बीच में थो कि यह रेठी मैं तो स्वाला यह िंपाने इसमें तो स्वाल चाले हम डालेंगे और इस वी जगा यहीं देगा स्वाद है जी यहां जीए जीए एक रेडी हो गया है इस तरह हम चारों में लगा लेगे पस प्रश को लगा देंगे अधेरा तो जाले मा जाई पूस्किल नहीं है यहीं दमार है किलिए रहा है कि अधिए बड़ी शांदाब लगा है थोड़ा सा इस पर कम पर किया इस थोड़ा सा डाल लेगे तो देखे जो यह सेफ है वह यह है है इंको देख लीजिए अबड़ी केचप लगाने में कोई कोताई मत करिएगा जितना आप से वह से गुपना लगाईए क्योंकि केचप इसको अच्छी तरीके से बहाने एका यह लगके तयार है ठीक ज़िए और इस पर दढ़ेगा चि करें आप किसी भी कंपणी का यूज कर सकते है kfc का mcdonald's को किसी का भी आप यूज करते हैं तो यह लोग में चांटाइल को स्लाइस एस टमीटोर स्लाइस क्शा कर दो ड़ा देगी कर दो यह लिटेशन में कमी होनी चाहिए कि यह नों टमाटों को स्राइस लगा दिया और किसी उखाना है तो स्राइट से थोड़ा थोड़ा पर लगा देंगे किसी उख कम नहीं होना चाहिए यह टमाटों को स्राइस ओके फिर उसमें लगाएंगे ओनियर मचरवा तो जैसा कि अब देखना दोस्तों यह ओनियन लग चुगा है कि इसके प्यार लगाएंगे जैसे कि इतना ज्यादा रहेगा उतना खाने मच लगा थोड़ा सा इसके खीरा लगा लेंगे फाइदे मंदी खीरा को ड़नी जरू ड़नी इसको अवाइड ना जड़े रहे खीरा थोड़ा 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 केचप और रहेंगे यही देगा मज़ा इसमें सब में थोड़ा थोड़ा क्या लेंगे जबातों यहां पूरां थोड़ां तोलिया पत्ता गुवी का यूज़ करेंगे, जो कि शिहात के लिए बहुत हेल्दी है, यह देसी तरीका दोनागा आप आप इसको देसी कहें, वह आपके पर डिपेंट करता है, कमेंट करते जुरू बता है, आप इसको क्या नाम देना चाहिएंगे, और यह आपने लगा दिया पत्त और यह हमारा भी फिरा तयार है, अब इसको लास्ट स्टेप, जो कि है यह वपर का बन, इसको अपनों लगा देंगे अच्छे तरीके से, यह बन लग किया इसका, और यह हमारा बर्गर बनके तयार है, कैसा लगा आपको बर्गर के एसीपी, आप कमेंट करके जुरू बता अ邊 करे लगाए, अन्यवा भाट बाय, और यह बर्गर बेनके रेड़ी है, और यह हमारे गेस्ट है, जो खाने आए है, और आप लोग खागार बताइए, बर्गर कैसा बना है, जावत भाई उठाइए, अप लोग भी उठाइए, खाकर बताए, टेस्ट बताइए कैसा है, अच्छा है, आप बताईए कैसा लगा टेस्ट आपको एक नमबर बढ़िया है तो भाई देख लिए बरगर अच्छा बना है आप भी बनाईए और खाईए और लोगों को शेर करिया, धन्यवाद